नमस्कार, स्वागत है आपका Rajya Sabha TV में। मैं हूँ आपके साथ अमृता चौरसिया। शुरुआत हेडलाइंस से। राज्यसभा में राफेल और कावेरी मुद्दे पर लगातार आठवें दिन बाधित हुआ कामकाज। सदन के सुचारू संचालन के लिए सभापति एम वेंकैया नायडू की सर्वसम्मति से व्यापक प्रणाली विकसित करने की सलाह। लोकसभा में नियम समिति ने की कार्यवाही बाधित करने वाले सदस्यों के स्वतः निलंबन की सिफारिश। राज्यसभा में उठा कंप्यूटर में स्टोर डाटा की निगरानी का मुद्दा। नेता सदन अरुण जेटली ने कहा, आम लोगों के जीवन पर नहीं होगा कोई असर, सिर्फ देश की सुरक्षा के लिए होगी डेटा की निगरानी। गृह मंत्रालय के आदेश को बताया यूपीए सरकार के दौरान बने नियम के तहत उठाया गया कदम। नेशनल हेराल्ड मामले को एसोसिएट जर्नल्स लिमिटेड और सोनिया गांधी, राहुल गांधी को झटका। दिल्ली हाई कोर्ट ने कहा, दो हफ्ते में खाली करे नेशनल हेराल्ड हाउस, नहीं तो होगी कार्रवाई। सरकारी आदेश को चुनौती देने वाली एजेएल की याचिका की खारिज। भारत और चीन के बीच कड़वाहट दूर करने के लिए 10 सूत्रीय कार्यक्रम तय। दोनों देशों के मीडिया में बढ़ेगा संवाद, सांस्कृतिक संबंधों को भी मजबूत करने पर जोर। विदेश मंत्री सुषमा स्वराज और चीन के विदेश मंत्री वांग यी के बीच वार्ता में दोनों देशों के बीच आवाजाही सुगम बनाने पर सहमति। और सोहराबुद्दीन एनकाउंटर केस में सभी 22 आरोपी बरी। मुंबई में सीबीआई की विशेष अदालत में फैसला, कहा साजिश रचने के नहीं मिले सबूत। और आइए बुलेटिन की शुरुआत पहली खबर के साथ। कंप्यूटर में स्टोर डेटा की निगरानी के लिए केंद्रीय एजेंसियों को अधिकार देने के फैसले से जुड़े गृह मंत्रालय के आदेश का मुद्दा आज राज्यसभा में उठा। विपक्ष ने सरकार पर एजेंसियों के दुरुपयोग और राजनीतिक दलों की जासूसी का आरोप लगाया। हालाँकि सरकार ने यह साफ किया है कि ये कोई नया कानून नहीं है और सिर्फ देश की सुरक्षा के लिए डेटा का एक्सेस होगा।
सदन में नेता विपक्ष गुलाम नबी आजाद ने केंद्र पर एजेंसियों के गलत इस्तेमाल का आरोप लगाया। नेता विपक्ष गुलाम नबी आजाद ने कहा कि सरकार अपने फायदे के लिए लोगों की निजता के साथ खिलवाड़ कर रही है।
All central agencies, all federal agencies, एक मिनट में खत्म करूँ।
sir, sir, सर, ये ये ये
ऑल फेडरल एजेंसीज, मैं नहीं समझ पा रहा हूँ।
नेता सदन अरुण जेटली ने कहा कि ये फैसला राष्ट्रीय सुरक्षा के तहत लिया गया है। ये आदेश यूपीए की सरकार में लिए गए निर्णय को आगे बढ़ाते हुए दिया गया है।
उस कानून रूल्स के तहत फ्रॉम टाइम टू टाइम वही एजेंसीज हैं, IB, CBI, narcotic agency, DRI इत्यादि जो नोटिफाई हो जाती हैं, जिसका संबंध national security, public order, integrity of India के साथ खिलवाड़ या खतरे का है, तो ये ऑथराइज एजेंसीज हैं। तो तब से लेकर जब से एक्ट बना, these orders of authorization are repeated from time to time. 20 दिसंबर को वही ऑर्डर रिपीट हुआ है जो 2009 से आपकी सरकार के समय से आज तक चला आ रहा था।
केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद ने कहा कि किसी तरह के कानून से खिलवाड़ नहीं हुआ है। कांग्रेस पार्टी गंभीर विषयों पर चर्चा नहीं करना चाहती है।
कांग्रेस पार्टी नहीं चाहती है कि जो आतंकवाद का दुरुपयोग करते हैं कंप्यूटर पर उनके खिलाफ कार्रवाई हो, जो देश को तोड़ने की बात करते हैं उनके खिलाफ कार्रवाई हो। मैं समझता हूं राष्ट्रीय सुरक्षा के प्रति तो ये कौन सी बात की जा रही है।
केंद्रीय गृह मंत्रालय ने भी साफ किया है कि 20 दिसंबर को जारी आदेश में सुरक्षा या कानून प्रवर्तन एजेंसियों को कोई नई शक्तियां नहीं दी गई हैं। एजेंसियां हर मामले में सक्षम प्राधिकारी की अनुमति से ही किसी के कंप्यूटर की जांच, निगरानी और डिक्रिप्शन कर सकती हैं। IT कानून 2009 किसी प्राधिकारी और सरकारी एजेंसियों को यह अधिकार देता है कि वो देश हित और सुरक्षा के लिए किसी भी कंप्यूटर में जनरेट, जमा या भेजी जानकारी को अवरुद्ध, निगरानी और डिक्रिप्ट कर सकती है। पंचानन मिश्रा, Rajya Sabha TV.
और केंद्रीय वित्त मंत्री अरुण जेटली ने अपने फेसबुक ब्लॉग के जरिए एक बार फिर कांग्रेस को निशाने पर लिया। उन्होंने राफेल विमान और कंप्यूटर डेटा निगरानी मामले में कांग्रेस के बयानों की आलोचना की। और इस मुद्दे पर हमारे साथ बातचीत करने के लिए सृजनपाल सिंह साइबर एक्सपर्ट हैं, जुड़ रहे हैं। सर, बहुत स्वागत है आपका Rajya Sabha TV में। और सरकार का ये जो फैसला है जिस पर विपक्ष खास तौर पर काफ़ी आक्रोशित हो गया है, जिसका ये कहना है कि सीधे-सीधे निजता के अधिकार का ये हनन है। आप सबसे पहले इस पर आपकी टिप्पणी, और क्या किसी व्यक्ति के कंप्यूटर, मोबाइल या उसके अपने पर्सनल लैपटॉप, लैपटॉप की निगरानी अगर ये केंद्रीय एजेंसियां करती हैं तो ये, क्या ये उसकी निजता का अधिकार है?
देखिए, हमें समझना आवश्यक है कि आज सारे मैसेजेस जो भेजे जाते हैं, चाहे वो सिविलियंस भेजें या वो किसी गलत इंटेंशन के साथ लोग भेजें, ईमेल्स, सोशल मीडिया, इन सब का प्रयोग होता है। तो अगर जिस प्रकार से जाँच एजेंसियाँ बाकी चीज़ों के ऊपर निगरानी रख सकती हैं देश हित में, उसी प्रकार से सारे देशों में जाँच एजेंसियों को अधिकार होता है कि वो ईमेल्स और मोबाइल इन सब के डेटा के ऊपर निगरानी रखे इन अ सर्टेन कंडीशन।
जी। जी।
अगर आप नंबर्स की बात करिए तो ये नंबर्स को देखना बहुत आवश्यक है, क्योंकि गूगल हर साल, बल्कि हर छह महीने ट्रांसपेरेंसी रिपोर्ट लेके आता है, जिसमें ये बताता है कि किस देश की गवर्नमेंट ने उनसे कितने यूजर डेटा रिक्वेस्ट मांगे।
हम्म। हम्म।
तो अगर हम भारत की बात करें सो जनवरी 18 से जून 18 का जो लेटेस्ट डेटा है उसमें भारत सरकार ने इक्यावन सौ fifty one hundred user data request मांगे हैं गूगल से छह महीने के काल पे।
हम्म। हम्म। हम्म।
अगर उसी को हम अमेरिका से कंपेयर करें, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका से, तो उसी पीरियड में यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका ने इक्कीस हजार ऐसे डेटा रिक्वेस्ट मांगे थे, यानी कि चार गुना।
हम्म।
सो, ऐसा नहीं है कि इंडिया में कोई बहुत बड़ा इसकी वजह से कोई नया बूम आ गया है और गवर्नमेंट बहुत सारा डेटा निकाल रही है, स्टेटिस्टिकली ये सजेस्ट नहीं करता।
हम्म।
लेकिन इस पूरे ये जो दस एजेंसियों का नाम आया है उसको लेकर के कुछ सवाल खड़े हो सकते हैं, क्योंकि हमने एक साथ दस एजेंसी के नाम दे दिए, बट हम ये नहीं बता रहे कि अगर मान लीजिए Delhi police commissioner data request मांगते हैं या टैक्स डिपार्टमेंट मांगता है, तो या ये कोई सेंट्रलाइज रजिस्ट्री में रजिस्टर होना चाहिए और गवर्नमेंट को हर छह महीने पे जिस प्रकार से गूगल बताता है और बाकी देश भी बताते हैं, बताना चाहिए कि उन्होंने कितने लोगों का डेटा, बताने की जरूरत नहीं कि किसका, लेकिन कितने लोगों का डेटा और किस प्रदेशों से कुछ जितना भी उसके बारे में बता सके, आ, वो डेटा लोगों को डिस्क्लोज करना चाहिए, क्योंकि अदरवाइज ये काफी अंधेरे में रह करके सर्वेलेंस हो रही है, जो शायद कई लोगों के ऊपर सवालिया निशान इसी वजह से उठ रहे हैं।
जी। जी। हम्म।
आ, एक सवाल और इसमें जो उठता है वो ये उठता है कि यदि किसी व्यक्ति का डेटा सर्वेलेंस किया गया और कुछ नहीं निकला तो क्या उसके उस संदर्भ में क्या कार्रवाई करी जानी चाहिए, आ, क्या इसको एक जगह रजिस्टर करना चाहिए?
जी बिल्कुल। हम्म।
ये भी करना जरूरी है। और जिस प्रकार से हेबस कॉर्पस का लॉ होता है कि यदि किसी व्यक्ति को एक दिन से ज़्यादा कोई कारागार में रखता है तो उसको कोर्ट ले जाना होता है, उसी प्रकार से अगर किसी एक व्यक्ति का हफ्तों तक या महीनों तक डेटा सर्वेलेंस किया जा रहा है तो उसको कंटिन्यू रखने का प्रोसेस क्या होगा? तो मेरे ख्याल में ऐसा नहीं है कि ये कुछ बहुत नया हो गया या अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे ऐसा नहीं होता है, लेकिन हमें इसको थोड़ा स्ट्रीमलाइन करने की आवश्यकता ज़रूर है ताकि लोगों को इस पर ट्रस्ट आए।
बिल्कुल, और सरकार भी तो यही कह रही है कि ये कोई नया कानून नहीं है और देश की सुरक्षा के लिए डेटा का सिर्फ एक एक्सेस है और इसके लिए भी बाकायदा नियम कायदे कानून हैं और काफ़ी सावधानी पूर्वक ही इसको लेकर हम आगे बढ़ेंगे।
जी बिल्कुल, और मेरे ख्याल में सरकार को थोड़ा सा और इसमें ट्रांसपेरेंट रहना चाहिए ये बताने के लिए कि वो कितने लोगों का सर्वेलेंस कर रही हैं से ओवर द मंथ, क्योंकि काफ़ी लोग ये अक्यूज करना शुरू कर देंगे, दूसरे देशों में भी ऐसा हुआ है कि इसका पॉलिटिकल इस्तेमाल हो रहा है या इसका किसी एक सेक्शन को एक्सप्लॉइट करने के लिए इस्तेमाल हो रहा है। तो इन चीज़ों को डिस्क्लोज करना रेगुलरली काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। और ये कहना कि पिछली सरकार ने किया था और उसकी पिछली सरकार ने किया था इसलिए हम भी कर रहे हैं, is not the best defence to take. कोई भी लॉ बदलता रहता है, इवॉल्व होता रहता है और उसमें नए नए आयाम आते रहते हैं और सरकार को इसके लिए ओपन रहना चाहिए।
जी। जी, बहुत शुक्रिया हमसे इस पूरी बातचीत के लिए आपका।
और इधर केंद्रीय वित्त मंत्री अरुण जेटली ने अपने फेसबुक ब्लॉग के ज़रिए एक बार फिर कांग्रेस को निशाने पर लिया है। उन्होंने राफेल विमान और कंप्यूटर डेटा निगरानी मामले में कांग्रेस के बयानों की आलोचना की। राफेल विमान से जुड़े लेख का शीर्षक है, कांग्रेस बिना सोचे बात करती है, जिसमें अरुण जेटली ने लिखा है कि कांग्रेस प्रवक्ता भारतीय वायुसेना चीफ की आलोचना इसलिए कर रहे हैं क्योंकि उन्होंने वायुसेना की युद्ध क्षमता में सुधार के लिए राफेल विमानों की जरूरत तत्काल बताई। उन्होंने लिखा कि कांग्रेस जिस व्यक्ति पर टिप्पणी कर रही है वो वायुसेना के सबसे सक्षम व्यक्ति हैं। वित्त मंत्री ने लिखा है कि केंद्र में चाहे यूपीए की सरकार रही या फिर एनडीए की सरकार, दोनों के ही कार्यकाल में वायुसेना को राफेल विमान की चयन प्रक्रिया में शामिल किया गया। उन्होंने लिखा कि देश की रक्षा क्षमता को और मजबूत करने के लिए वायुसेना को हथियार से लैस विमानों की जरूरत है। उन्होंने लिखा है कि 2012 में राफेल विमान को उसकी क्षमता और लागत के मामले में जांच परख कर ही चुना गया। कंप्यूटर डेटा से जुड़े लेख का शीर्षक दिया गया है, कोई ताक झांक नहीं। ये राष्ट्रीय सुरक्षा का मामला है और इस लेख में वित्त मंत्री ने लिखा है कि कंप्यूटर डेटा निगरानी को लेकर जो भी चर्चा की जा रही है वो तथ्यहीन है और गलत जानकारी के आधार पर है। अरुण जेटली ने लिखा कि कांग्रेस पार्टी ने हर बार की तरह इस बार भी मुद्दे को सही ढंग से समझने की पहले बयानबाजी शुरू कर दी। अरुण जेटली ने लिखा कि सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम लगभग दो दशकों से अस्तित्व में है और इस अधिनियम की धारा उनहत्तर भारत की संप्रभुता, अखंडता, रक्षा और देश की सुरक्षा से जुड़े फैसले लेने के लिए सरकार को अधिकृत करती है। उन्होंने लिखा है कि ये प्रावधान टेलीफोन से जुड़े टेलीग्राफ एक्ट में निहित शक्ति के समान है। इससे पहले वित्त मंत्री अरुण जेटली ने इस मसले पर राज्यसभा में भी बयान दिया था। और इसी के साथ यहाँ रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए।
विदेश जाने वाले भारतीय श्रमिकों के लिए जरूरी सलाह।
परदेश में नौकरी पाने के लिए केवल विदेश मंत्रालय के साथ पंजीकृत भर्ती एजेंटों के माध्यम से ही जाएं।
फर्जी एजेंटों के जरिए न जाएं, वरना आप फंस सकते हैं।
जाते समय किसी भी व्यक्ति द्वारा दिया गया कोई भी पैकेट लेकर ना जाएं, आप फंस सकते हैं।
जिस काम के लिए जा रहे हैं उसका थोड़ा प्रशिक्षण अवश्य लेकर जाएं।
परदेश में नौकरी पाओ तो सुरक्षित जाओ, प्रशिक्षित जाओ।
विदेश पहुंचते ही भारतीय दूतावास से संपर्क करें। परदेश में आपका दोस्त भारतीय दूतावास।
विदेश मंत्रालय द्वारा जनहित में जारी।
ब्रेक के बाद स्वागत है आपका। सभापति एम वेंकैया नायडू की अपील के बावजूद राफेल और कावेरी मुद्दे पर आज राज्यसभा में लगातार आठवें दिन गतिरोध जारी रहा। सदन की कार्यवाही शुरू होते ही सभापति एम वेंकैया नायडू ने सदन में लगातार जारी अवरोध पर चिंता जताई। उन्होंने पार्टियों और सदस्यों से सदन के सुचारू संचालन के लिए व्यवस्था तय करने की बात कही। सभापति ने कहा कि सभी पार्टी की सहमति होने पर वो सदन की व्यवस्था बिगाड़ने वाले सदस्यों के खिलाफ कार्रवाई करने को तैयार हैं। सभापति ने सत्ता पक्ष और विपक्ष से अवरोध खत्म करने के लिए बातचीत पर जोर दिया।
So I appeal from this chair to this forum, to the entire country, to all political parties. I appeal to all political parties, please seriously ponder over this issue and come to some understanding. One, to run the house. Second, to avoid this uh, bringing placards and also giving slogans in the house and all. Earlier also we have discussed it. It's possible if you all sit together. And I suggest to the leader of the leader of the uh, house, Sri Arun Jaitley ji, during the this recess, he can take initiative and talk to the leader. I am in touch with the leader of the opposition and also today deputy leader also met me. They are also willing to discuss it and then come to some sort of honorable uh, agreement to see that the house functions normally and regularly. This is a short session. We have important things. And then January or February we'll have only short session. Keep that in mind. And so you have to discuss a lot of issues. People are awaiting for our discussion and then there are important bills also. Some of them are agreed upon, non-controversial, where there is no difference of opinion. So such bills also can be taken up at least from the next working day.
सभापति ने सभी मुद्दों पर चर्चा की अनुमति देने और सरकार के बहस के लिए तैयार होने के बावजूद सदन में गतिरोध पर निराशा जताई।
सभी नोटिस को मेरे ख्याल से पहली बार स्वीकृति दिया यहाँ से और सरकार के ओर से भी वो लोग भी तैयार है ऐसा कहा। वो कृषि क्षेत्र के संदर्भ में, प्राइस राइज के संदर्भ में, राफेल के संदर्भ में और ये हमारा कावेरी के संदर्भ में और साइक्लोन केरला, तमिलनाडु और और अन्य विषयों में भी इतना जीरो आवर्स एडमिट हुआ, कुछ नहीं हो पाया, क्वेश्चन आवर नहीं हो पाया। All this thing, all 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 situations, if there is a proper situation, normal situation, we can discuss any situation.
शीतकालीन सत्र में राज्यसभा में आठ दिनों तक कोई कामकाज न होने से राज्यसभा के उपसभापति हरिवंश बेहद व्यथित हैं। उनका कहना है कि संविधान में राज्यसभा को अलग गरिमा के साथ विकसित किया गया, लेकिन दुखद है कि संवेदनशील विषय पर भी सदन एकजुट नहीं हो पा रहा है, जबकि सभापति सभी अहम विषयों पर चर्चा की मंजूरी दे चुके हैं।
शीतकालीन सत्र है ये है, इसका लगभग आधा दौर बीत गया है और कोई खास कामकाज नहीं हुआ। और आज भी हमने देखा कि जैसे बात करें तो जो प्राइवेट मेंबर रेजोल्यूशन में वीडियोस के बारे में और बहुत सारे ऐसे समाज से जुड़े मामले रहे हैं जिन पे चर्चा होनी चाहिए थी, चर्चा नहीं हो, हो पाई। आप लोगों ने लगातार अपील की, क्या कहना चाहेंगे?
दरअसल अरविंद जी, जब मैं आजकल पिछले खास तौर से शीतकालीन सत्र में देख रहा हूँ कि इस उच्च सदन में जो गंभीर और मर्यादित बहस होनी चाहिए थी वो नहीं हो रही, तो मुझे डॉक्टर राधाकृष्णन का कहा एक वाक्य नजर आता है, याद आता है। 1955 में मैं वो कोट सुनाना चाहूँगा आपके माध्यम से लोगों को। We want to maintain the good name and dignity of this house. Every one of us is interested in that as much as I am. I do not want it to be said that the sometimes these discussions suggest that we are not behaving like serious, responsible members of the parliament, but rather like irresponsible professional agitators. That impression even all members of this house, to whatever side they may belong, should avoid. We must be careful and preserve our good name and our dignity. That is what I am anxious about. जो आजकल हमारे हाउस को, उच्च सदन को राज्यसभा माना जाता है कि उच्च सदन है, और इसकी परिकल्पना जिस तरह से संविधान सभा में की गई, जो बहस हुई वो आप पढ़ें कि समाज के किस तबके के लोग लाए जाएँगे जो राजनीति के माध्यम से नहीं जीत सकते चुनाव या नहीं पहुँच सकते सदन में, वो आए पर गंभीरता से चीजों पर विचार करें। आज जब मैं अखबारों में राज्यसभा के काम न करने के की खबरें देखता हूँ, उनका जो टोन देखता हूँ, जिस तरह से उसके पीछे भावना दिखाई देती है, तो मुझे लगता है कि जो राधाकृष्णन जी ने हमें वार्न किया था, कम से कम वो इंप्रेशन समाज में हम न जाने दें। तो ये बड़ा दुखद हालात है।
लोकसभा में जारी लगातार गतिरोध की वजह से आज भी सदन की कार्यवाही बाधित रही और अगले हफ्ते में अवकाश की वजह से गुरुवार तक कार्यवाही स्थगित कर दी गई। वहीं लोकसभा के नियम समिति की भी शुक्रवार को बैठक हुई। समिति ने उन सदस्यों को स्वतः निलंबन की सिफारिश की है जो सदन की कार्यवाही को बाधित करने की मंशा से वेल में आते हैं, नारेबाजी करते हैं। समिति ने सिफारिश की है कि अध्यक्ष के बार-बार अनुरोध के बावजूद कार्यवाही को बाधित करने वाले सदस्य सदन की अगली पाँच बैठकों या सत्र की समाप्ति तक जो भी कम हो खुद ही निलंबित हो जाएँगे। समिति ने अपनी अनुशंसा लोकसभा अध्यक्ष सुमित्रा महाजन को सौंप दी है। लोकसभा अध्यक्ष ने कहा कि जनप्रतिनिधियों को स्व अनुशासन बरतना चाहिए। उन्होंने कहा कि लोकसभा में गतिरोध को खत्म करने के लिए सभी राजनीतिक दलों से बातचीत की जा रही है।
कि स्व अनुशासन की कल्पना की गई है और इसलिए पार्लियामेंट के जो रूल्स भी है, आप उसमें देखें, वो डायरेक्शन के तौर पे दिए गए हैं कि मेंबर ने ऐसा नहीं करना चाहिए। इसका अर्थ मेंबर ने खुद समझदारी से व्यवहार करना चाहिए। तो अपेक्षा तो यही है, तो वही अपेक्षा मैं करती हूँ।
और नेशनल हेराल्ड हाउस मामले में दिल्ली हाई कोर्ट से कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी और सोनिया गांधी को राहत नहीं मिली है। एसोसिएटेड जर्नल्स लिमिटेड को दिल्ली हाई कोर्ट से झटका लगा। कोर्ट ने उसकी याचिका खारिज करते हुए दिल्ली स्थित उसकी इमारत को दो हफ़्ते के अंदर खाली करने का आदेश दिया है। एसोसिएटेड जर्नल्स लिमिटेड ने केंद्र सरकार की ओर से लीज रद्द किए जाने को चुनौती दी थी।
दिल्ली हाईकोर्ट ने दिल्ली स्थित नेशनल हेरल्ड हाउस को खाली कराने से जुड़ी याचिका पर शुक्रवार को अपना फैसला सुना दिया है। कोर्ट ने नेशनल हेरल्ड की कंपनी एसोसिएटेड जर्नल्स लिमिटेड की याचिका खारिज करते हुए कहा कि उन्हें दो हफ़्ते में इमारत खाली करनी होगी। एसोसिएटेड जर्नल्स लिमिटेड ने दिल्ली हाईकोर्ट में याचिका दायर कर नेशनल हेरल्ड हाउस की लीज रद्द करने के फैसले को चुनौती दी थी। इस मामले में कोर्ट ने सभी पक्षों को सुनने के बाद 22 नवंबर को अपना फैसला सुरक्षित रख लिया था।
नेशनल हेराल्ड का आधा पेज भी नहीं छपता, लेकिन एकड़ एकड़ जमीन दिल्ली, लखनऊ, मोहाली, चंडीगढ़, मुंबई में रखे हुए हैं और अब उस पर एक परिवार के ट्रस्ट का कब्जा है। यह है कांग्रेस का इतिहास। ये मोदी जी की सरकार है, लूट की इजाजत नहीं होगी।
नेशनल हेरल्ड हाउस दिल्ली के आईटीओ इलाके में है। 30 अक्टूबर को केंद्र सरकार ने छप्पन साल पुरानी लीज ये कहकर रद्द कर दी थी कि इस इमारत का इस्तेमाल व्यावसायिक काम के लिए किया जा रहा है। लैंड एंड डेवलपमेंट ऑफ़िस का कहना था कि लीज के मुताबिक इमारत में प्रेस का काम चलना चाहिए, लेकिन पिछले 10 साल से यहाँ कोई प्रेस का काम नहीं चल रहा था। नेशनल हेरल्ड को कांग्रेस का मुखपत्र माना जाता है। आर्थिक हालात के चलते 2008 में इसका प्रकाशन बंद हो गया था। कांग्रेस को बरसों पुराने हेरल्ड हाउस को खाली करना होगा। कोर्ट ने इसके लिए दो हफ़्ते की समय सीमा निर्धारित की है। हालाँकि ये देखना होगा कि तय समय में कांग्रेस हेरल्ड हाउस को खाली कर पाती है या और कोई कानूनी रास्ता अख्तियार करती है। कैमरामैन जुनैद खान के साथ नवविक्रम सिंह, Rajya Sabha TV, दिल्ली।
और सोहराबुद्दीन शेख एनकाउंटर केस में सीबीआई के विशेष अदालत ने अपना फैसला सुनाते हुए आज सभी 22 आरोपियों को बरी कर दिया। सीबीआई की मुंबई अदालत ने यह फैसला सुनाते हुए कहा कि इस मामले में तीन लोगों की जान गई है, लेकिन आरोप साबित करने के लिए कानून और व्यवस्था को सबूतों की ज़रूरत होती है। कोर्ट ने कहा कि हत्या और साजिश को साबित करने के लिए जितने भी गवाह और सबूत पेश किए गए, वो नाकाफी थे। इसके अलावा फैसले में ये कहा गया कि तुलसी राम प्रजापति की हत्या साजिश के तहत हुई। ये आरोप सही नहीं पाया गया। सोहराबुद्दीन 2005 में एक मुठभेड़ के दौरान मारा गया था। गुजरात पुलिस ने दावा किया था कि वो आतंकी संगठन लश्कर तैयबा से जुड़ा हुआ था। वहीं सीबीआई के मुताबिक सोहराबुद्दीन, उसकी पत्नी कौसर बी और उसके सहयोगी तुलसीराम प्रजापति को अगवा किया गया था, लेकिन कोर्ट में सीबीआई की बात साबित नहीं हो सकी।
सोहराबुद्दीन को जो गोली लगी थी वो कोर्ट के सामने मौजूद किसी आरोपी ने चलाई थी या जिस हथियार से चलाया गया वो हथियार आरोपी को अलॉट था, ऐसा कोई पुरावा नहीं आया। तुलसीराम प्रजापति जो है वो बस में तीसरा व्यक्ति था जिसको एबडक्ट किया गया था, वो भी कोर्ट के सामने सिद्ध नहीं हुआ। तुलसीराम के इनकाउंटर को कोर्ट ने जीनियन इनकाउंटर माना है। कोर्ट ने यह निर्णय दिया है कि तुलसीराम जो है उसको कस्टडी से ले जा, ले जाते समय भाग गया था और दूसरे दिन जो है इनकाउंटर में मारा गया। ये डिफेंस की जो थ्योरी थी कोर्ट ने इसको सही माना है। जहां तक कौसरबी का मामला है, इस संदर्भ में प्रोसिक्यूशन ने कोई पुरावा कोर्ट में पेश नहीं किया।
भारत और चीन के रिश्तों में कड़वाहट दूर करने के लिए शुक्रवार को एक नई रणनीति पर काम शुरू हुआ। दोनों देशों ने इसके तहत मीडिया और संस्कृति को आधार बनाकर एक दूसरे के बारे में सकारात्मक जानकारियां और विचार विनिमय को बढ़ावा देने का निर्णय लिया। विदेश मंत्री सुषमा स्वराज और चीन के विदेश मंत्री वांग यी के बीच बातचीत के बाद दोनों देशों के बीच वुहान में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग के बीच बनी सहमति पर काम बढ़ाने का निर्णय लिया गया।
वुहान में इस साल अप्रैल में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग के बीच बनी सहमति के मुताबिक तय रास्ते पर शुक्रवार को दोनों देशों के विदेश मंत्रियों के बीच खास तौर पर संस्कृति और मीडिया के माध्यम से जनता के बीच बन रहे दुराव को दूर करने का फैसला लिया गया। दोनों विदेश मंत्रियों ने 10 सूत्री कार्यक्रम पर काम करने की सहमति जताई।
साक्षी हैं इस बात के कि आज की हमारी बैठक बहुत अनोखी थी और पिछली बैठकों से बिल्कुल अलग थी। और हमने 10 आयाम छांटे, 10 क्षेत्र छांटे जिन पर ये पीपल टू पीपल एक्सचेंज और जिस पर कल्चरल एक्सचेंज, हमारे सांस्कृतिक संबंध और हमारे लोगों के बीच के आपसी संबंध खड़े होंगे, ऐसे जो स्तंभ हैं 10, मैं उनकी चर्चा आपके सामने करना चाहती हूँ। पहला है सांस्कृतिक आदान प्रदान, दूसरा फिल्म और टेलीविजन में सहयोग, फिर संग्रहालय प्रबंधन में सहयोग, फिर खेल के क्षेत्र में सहयोग, फिर युवाओं के आदान प्रदान में सहयोग, फिर पर्यटन के क्षेत्र में सहयोग, फिर राज्य और शहरी स्तर पर आदान प्रदान में सहयोग, फिर परंपरागत औषधि में सहयोग, फिर योग के क्षेत्र में सहयोग और दसवां है शैक्षणिक सहयोग।
दोनों विदेश मंत्रियों की बैठक के बाद दोनों देशों की मीडिया के बीच भी बातचीत हुई। इसमें देश के प्रमुख संपादकों और संवाददाताओं ने भाग लिया। इस चर्चा के दौरान दोनों देशों के बीच नकारात्मकता को रोकने पर जोर दिया गया।
The man-made barriers are still there or still exists, like uh, misconceptions about each other, misunderstanding, and mistrust.
So how should we overcome the barriers? And what the role of the media should play in you know, breaking down all these barriers?
How do we bridge this information gap? You know, there needs to be, you know, better uh, exchange between the journalists and not just this forum. You know, more Indian journalists traveling to China, to various parts of China, to places, for example, you know, from where the uh, maritime Silk Route is supposed to start, like Fujian. I've been to Fujian. And, you know, you know, if, if, if Indian journalists go to Fujian and get an idea, you know, what, what is this, you know?
ये बातचीत दोनों देशों के बीच नए बने India China high level media forum के तहत हुई। निर्णय लिया गया कि इसके बाद नियमित तौर पर मीडिया कर्मियों के बीच बातचीत होगी और दोनों देश अपने यहाँ आम लोगों के आने जाने की प्रक्रियाओं को सुगम बनाएँगे।
यह सच है कि भारत और चीन लंबे समय तक टकराव में नहीं रह सकते, इसलिए दोनों सरकारों का प्रयास ये है कि दोनों देशों के बारे में जानकारियाँ बढ़ाई जाए ताकि दोनों देशों की जनता नकारात्मक रणनीतिक टकरावों में न फंसे। Rajya Sabha Television के लिए कैमरा पर्सन सुरेश के साथ दिल्ली से अखिलेश सुमन।
और इन तमाम खबरों के साथ इस बुलेटिन में मेरे साथ इतना ही, लेकिन आप देखते रहिए Rajya Sabha TV. नमस्कार।